नमस्कार, खास मुलाकात पे आपका स्वागत है। मैं हूं विजय कुमार। आज विशेष मेहमान के तौर पर हमारे साथ उपस्थित हैं एम साई कुमार, कांग्रेस फिशरमैन कमेटी के चेयरमैन हैं और साथ ही अभी जो चुनावी माहौल है उसमें साई कुमार बहुत ज़्यादा, बहुत पूरे तन मन से सक्रिय हैं, कांग्रेस से लगातार जुड़े हुए हैं, युवा नेता हैं, साथ ही आम लोगों से इनका जुड़ाव बहुत गहरे है, लोगों की दुख तकलीफ परेशानी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। जाहिर तौर पर जो मौसम है, चुनावी मौसम, इनका एस्पिरेशन भी है कि वो एमएलए का चुनाव लड़े। गोशा महल से काफ़ी करीब है, गोशा महल सीट से इनका बहुत जुड़ाव है और उनसे हम सीधे मुखातिब होते हैं। साई कुमार साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सर नमस्कार विजय कुमार जी।
तो मेट्टू साई कुमार जी, जो इलेक्शन का माहौल है तो टिकट की उम्मीद आप भी लगाए हुए होंगे, किस सीट पर? गोशा महल संभवतः सीट है जहाँ पर
हल्का गोशा महल असेंबली ये जो हैदराबाद का सेंट्रल असेंबली है, ये हैदराबाद पार्लियामेंट के अंडर एक विधान का सभा का है।
जी,
हमारा क्या बोलते हो नेताजी, हमारे विजय कुमार जी, नेतागण पूरे पैदा होते लेकिन नेता बनने के लिए बहुत टाइम लगता। जो नेता बनने के बाद भी जब अब वो बहुत जो लीडर और उनके साथ उनके उनके काम के साथ जुड़ने के बाद नेता बनने के लिए बहुत हाश होता, लेकिन नेता बनने के बाद भी प्रजा के दिल में और उनके कार्यक्रम दिल में रहना बहुत तो बहुत मुश्किल की बात है। हैदराबाद के शहर में, हल्का हैदराबाद के शहर में हमारा एक पहचान है, हम हर वक्त हर समय पब्लिक से जुड़े हुए हैं, वही हमारी खुशकिस्मती है। तो हम इसके लिए ये चुनाव लड़ने तो बहुत बड़े लोगों का आशीर्वाद रहे और वो लोगों से भी हमारी उम्मीद है कल किसी समय भी इलेक्शन आए तो कांग्रेस पार्टी का टिकट ये मछुआरा समाज का नेता को आने का बोल के बहुत का एक इंटरेस्ट है पूरे नेता को। इसके लिए हमारा वही कायम से लगा के हम जी तोड़ मेहनत से हम काम कर रहे हैं।
बिल्कुल। तो हैदराबाद में और तेलंगाना की राजनीति में मेट्टू साई कुमार की एक अलग पहचान है, बहुत डिवोटेड है, कांग्रेस से बहुत जुड़े हुए हैं, युवा हैं, जाहिर तौर पर एनर्जी है आप में। और गोशा महल सीट की बात करते हैं तो जब भी चुनावी बात होती है तो जात पात की बात होती है। इससे पहले लोग कहते हैं जात पात पर वोट मत देना, लेकिन जब इलेक्शन वोट की बात होती है तो कहीं ना कहीं कास्ट इक्वेशन बड़ा काम आता है। आप मछुआरा कम्युनिटी से हैं, तेलंगाना में मछुआरा कम्युनिटी जो है उसमें भी डिसइंटीग्रेशन है, आप आप गंगापुत्र कम्युनिटी से हैं, फिर मुद्राज हैं, तो इसको आम लोग जो तेलंगाना के बाहर के लोग हैं समझना चाहेंगे कि मुद्राज कौन है, आप गंगापुत्र से हैं, मुद्राज का समर्थन आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
हमारे विजय कुमार जी कभी एक सुनिए, राजनीति में जो है जो पूरे बात जो होते हैं ना वो ओनली बीआरएस और बीजेपी कर सकती है ये पूरा मिलजुलना नहीं, नहीं मिलना है, पूरा तोड़ने के बाद बीआरएस करती है, बीजेपी करती है।
जी।
कांग्रेस पार्टी कभी भी
नहीं, हम फिशरमैन कम्युनिटी की पहले बात कर रहे थे।
वही वही बोल रहा हूँ, वही बोल रहा हूँ।
तो फिशरमैन कम्युनिटी एक है कि नहीं अभी आप?
फिशरमैन का फिशर नहीं, फिशरमैन को फिशरमैन को बोल रहा हूँ, उन्होंने फिशरमैन की बात नहीं कर रहा हूँ।
जी
फिशरमैन को भी वो लोग वैसे कर रहे और दलित को भी वैसे कर रहे और एसटी के पूरे ऐसे कर रहे।
जी।
ये ये तेलंगाना स्टेट के अंदर के मूवमेंट के मैं बोल रहा हूँ। मछुआरा समाज को कभी नहीं मिलने का पूरा कारण ही है। मछुआरा समाज को दूर करो, उनके ऊपर झगड़ा लगा दो, उनको दूर करे तो क्या होता है, वो लोग दोनों लड़ते रहते, दोनों लड़े तो पूरा पंचायत अपने का नहीं आता और वो लोग कुछ भी नहीं मान सकते।
नहीं, वे तो उनका कारनामा है, लेकिन आप कांग्रेस फिशरमैन कमेटी के चेयरमैन हैं, आपके हिसाब से जो फिशरमैन कम्युनिटी है उसमें जो डिसइंटीग्रेशन है कितना है?
हाँ हाँ
आपको लगता है सब लोग एक हैं?
नहीं, ये है कि जी एक है, वो पूरा बेकार बात है। सिर्फ वो टीआरएस में होता, मैं पहले बोलूँ कांग्रेस में नहीं होगा ये पूरा। ये मछुआरा समाज ही रहता है एक ही, मछुआरा समाज की सब रहता है।
जी
दलित समाज कैसा है वैसे मछुआरा समाज है। वो गंगापुत्र रहने दो, वो बिस्ता रहने दो, मुद्राज रहने दो, तेलुगु रहने दो, वो भंटू रहने दो, ये पूरे आप बोले तो दो ही बात बोल रहे, लेकिन इसमें एक पाँच है, इसमें एक पंद्रह है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
गंगापुत्र बेस्ता है, गंगापुत्र है, पल्ले रेड्डी है, पल्ले कापू है और अग्निकुल क्षत्रिय बोलते हैं, इसमें पांच को, ये तेलुगु, बंटू, पांडवा और मुद्रासी, मुद्रा, ये पूरे पंद्रह है हिस्सा।
जी बिल्कुल।
ये पूरे पच्चीस तीस फैमिली, पच्चीस पूरे फैमिली रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल जी
वो हिसाब से मैं क्या बोल बोलता हूँ, मछुआरा समाज को नहीं मिलना, मछुआरा समाज तेलंगाना क्षेत्र में, तेलंगाना राष्ट्र में, तेलंगाना के प्रदेश में बहुत बड़ा समाज है।
बिल्कुल।
और ये समाज को लड़ाई के लगाए तो वो लोग राज्याधिकार नहीं पूछते, एमएलए नहीं पूछते, एमपी नहीं पूछते बोल के ये पूरा साजिश है बीजेपी बीआरएस का।
बिल्कुल। तो मेट्टू साई कुमार जी, सबसे पहले तो फिशरमैन कम्युनिटी के लिए बात कर लेते हैं कि आपका पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जितना है अभी उससे आप सेटिस्फाइड हैं या नहीं आबादी के हिसाब से?
हाँ, मैं मैं आबादी के हिसाब नहीं, मैं फुल सेटिस्फैक्शन, मैं बहुत एक
अभी आपके कम्युनिटी से कितने एमएलए हैं?
एक भी नहीं है।
एक भी नहीं।
वो तो अधिकार के में एक एमएलए है, बीआरएस पार्टी में एक एमएलए है ये गंगापुत्र से, और बीजेपी पार्टी में एक मुद्राज के एमएलए है, और बीजे बी बीआरएस के पार्टी में एक एमएलसी है मुद्राज का।
जी बिल्कुल, बिल्कुल
ये पूरे मछुआरा समाज में आते हैं।
बिल्कुल
और मेरा मेरा आपसे बात करने का एक बात है, राजनीति में राजनीति में मछुआरा समाज को दबाने के वास्ते, मछुआरा समाज राजनीति में नहीं आने के वास्ते ये बड़े लोगों के साजिश है। ये दोनों जात को लड़ाओ, ये दोनों जात को लड़ाए तो हमारे को वोट गिरते। कैसा बीजेपी एक ही बात करती है, दोनों मजहब को लड़ाओ, बीआरएस एक ही बात, पूरा जात को लड़ाओ, कांग्रेस पार्टी मिलाओ। कांग्रेस पार्टी दूध के में पानी डालती, नमक डालती, नहीं डालती, ये पूरा नमक डालने वाले हैं, हम घी शक्कर डालने वाले हैं हम दूध में।
बिल्कुल।
तो आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी आपकी कम्युनिटी को ज़्यादा से ज़्यादा टिकट देगी इस बार, जिसमें आप भी एक तरह से उम्मीद करते हैं, और बाकी पार्टियों को लेकर के क्या उम्मीद करते हैं? फिशरमैन कम्युनिटी को कैंडिडेट उतारेंगे या नहीं उतारेंगे?
पैंतीस साल का उम्र का आपके सामने मेट्टू साई कुमार बात कर रहा हूँ, वो कांग्रेस पार्टी के हिसाब से बात कर रहा है।
नहीं नहीं, आपने आरोप लगाया कि बीजेपी वालों ने आज तक हमेशा चाहा कि फिशरमैन कम्युनिटी में एकता ना हो, एकता नहीं रहे, उम्मीद कर रहे हैं कि वो लोग वो लोग
मैं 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 वही बोल रहा हूँ, मैं वही बोल रहा हूँ आपसे, मैं नहीं एकता एकता नहीं, मैं मैं वही बोल रहा हूँ। एक पैंतीस साल का एक पैंतीस साल का एक वो एक योजना कांग्रेस का नेता, एक राष्ट्र मछुआरा समाज के चेयरमैन बन के कांग्रेस पार्टी में आपके सामने बात कर रहा है, वो कांग्रेस पार्टी का एक बड़ा एक योगदान है हमारे को।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
कहीं को ये मछुआरा समाज को आप देखिए, पच्चीस साल से नहीं दस साल से देखिए कौन लीडर बना मछुआरा समाज में।
बिल्कुल।
थोड़े बीसी में थोड़े लीडर बनते, ये मछुआरा समाज पानी के अंदर रह के नीचे में रहते। अब वो हमारे क्या है साहब, हमारे विजय भाई, डेली हर दिन मच्छी भेजे तो हमारा जीवन का आधार रहता है।
बिल्कुल।
एक दिन मच्छी नहीं भेजे तो उस दिन का हमारा मुश्किल होता घर। वो वो एक वो एक है।
मेट्टू साई कुमार जी, जो जो भी बीसी वर्क में है तो उनमें सबसे बड़ी शिकायत यह है कि उनका पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं है।
हाँ हाँ,
जब तक उनके एमएलए नहीं होंगे, एमपी नहीं होंगे, तो उनके समाज का भला नहीं होगा। आप भी बता रहे हैं कि हमारे मछुआरा समाज को उतना रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा। अभी चुनाव का मौका है, आप कांग्रेस पार्टी पर दबाव बना सकते हैं, कमेटी के चेयरमैन हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मछुआरा कमेटी के लोगों को टिकट दें, तो इस बारे में क्या कहेंगे आप?
वही मैं, राज राहुल जी का यही एक उनका आइडियालॉजी है।
जी।
2017 में उनका एक पहला नेचुरल क्या है बोलते तो ऑल इंडिया में फिशरमैन कांग्रेस का एक डिपार्टमेंट को लॉन्च करे, ये समाज को, ये जात को, ये पूरे मछुआरा समाज को पॉलिटिकल के मूवमेंट में लाना, उनको जोड़ने का इसके वास्ते।
बिल्कुल।
2017 के बाद ये छः साल सात साल के ये जर्नी में, ये पूरा क्षेत्र में तेलंगाना राज्य में पाँच के कम एमएलए सीट, पाँच से कम नहीं होना बोल के एमएलए सीट बोल के हमारी डिमांड पहले से है। वैसे डिमांड कांग्रेस पार्टी अभी दिमाग में लगा के वो पूरा क्षेत्र से पूरा मूवमेंट कर ली है। वही हिसाब से हम काम करने वाले कांग्रेस पार्टी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब बीआरएस पार्टी एक मछुआरे को समझ एक को टिकट दी उतनी,
बिल्कुल।
और बीआरएस पार्टी देती नहीं, एक एमएलए एक दो देती। कांग्रेस पार्टी का एक ही आइडियोलॉजी है, कम से कम पाँच से कम नहीं, पाँच से बढ़कर होना, लेकिन पाँच से कम नहीं मछुआरा समाज को टिकट देने के से।
तो मेट्टू साई कुमार जी बता रहे हैं कम से कम पांच टिकट मछुआरा समाज को ज़रूर मिलना चाहिए। और अब इनसे हम सीधे तौर पर बात करेंगे, इनकी जो पसंदीदा जगह है, एक असेंबली कंस्टिट्यूएंसी है जहां से टिकट की उम्मीद कर रहे हैं, गोशा महल की। सर, गोशा महल की स्थिति क्या है वहां पर? चूंकि लोध समाज है, माइनॉरिटीज़ भी है, और वहां आपकी किस हद तक पैठ है, जनता की क्या उम्मीदें हैं, क्या समस्याएं हैं, उसके बारे में बताइए।
सर जी मैं आपकी एक बात बोल रहा हूँ, 2004 से 2004 में महाराजगंज, 2009 में गोशामहल बना।
बिल्कुल।
गोशामहल बनने के बाद 2004 कांग्रेस पार्टी जीती, 2009 कांग्रेस पार्टी जीती, मुकेश गौड़ जीती।
वो मुकेश गौड़ का जमाना था। जी जी
हाँ, उनके उनके समय जो डेवलपमेंट का जो हुआ, अभी वही डेवलपमेंट चल रहा है। जो एमएलए दो बार जीता ना, अभी फ़ोन करो, मैं बंगाल में हूँ, बंगाल का आने के बाद पूरा मैं महाराष्ट्र में हूँ, और महाराष्ट्र में फ़ोन करो तो मैं बेंगलुरु में हूँ। ये जो दस साल नौ साल उन्हें सिर्फ पूरा गाँव फिर रहा था होते ही, ना डेवलपमेंट नहीं और पब्लिक के मूवमेंट नहीं, पब्लिक से बात करना नहीं, कुछ भी नहीं। इसके लिए हम हमारे एक ही एक राय है सबको, दो बार बीजेपी को चुने गोशामहल की जनता, दो दो हज़ार नौ में कांग्रेस, वो टाइम पाँच साल एक गोल्डन ईयर था, पाँच साल
बिल्कुल।
एक स्वर्ण युग था दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार नौ से दो हज़ार चौदह तक। वो बनने के बाद ये दस साल एक सजा मिल गई पूरा गोशामहल को। एक वो बना बिना लायक का नेता बन गया, हमारे को कोई पहचान नहीं, कोई बात नहीं, फ़ोन करो तो रिस्पांस नहीं। ऐसे लीडर को चुनते, चुनने के बाद भी क्या हुआ, इन्होंने एक ही बात बोलता है, मैं जय श्री राम बोल तुम मेरे को पैसे देना। अरे विजय भाई, एक मैं एक बात बोल तुम, लो समाज का एक आदमी फ़ोन करता है एमएलए को, जो विधायक है ना राजा सिंह को, राजा सिंह जी नमस्कार बोलो, अरे भाई हमारे को म्यूनसिपल वाले हमारे घर के नया है, मैं यहाँ बोरिंग डाल रहा हूँ। बोलते कि राजा सिंह क्या बोलता मालूम वो टाइम पे, म्यूनसिपल वाले को फ़ोन दे बोलता, दे के बोलता है उसको सताओ। और ये बोलने के बाद एमएलए तुम्हारे को इसके जीता है आपको। जो म्यूनसिपल अधिकारी को क्या बोलता है, जो राजा विधायक सिंह, राजा सिंह विधायक को जो काम कर रहा है ना उसको सताओ, वही उनका कैरेक्टर है।
बिल्कुल, ये तो कंस्टिट्यूएंसी में उनकी जो भूमिका है, चूंकि आप बहुत करीब से जानते हैं, उनको विरोधी हैं तो ज़्यादातर पर, लेकिन आम पब्लिक परसेप्शन जो है, अब वो राजा सिंह का कद बहुत बड़ा हो गया।
हम्म
लोग बिहार, यूपी, राजस्थान में राजा सिंह की बातें यूट्यूब और टीवी पर देखते हैं जिस तरह से, तो आपको लगता है बीजेपी उनको महत्व दे रही है इस बार इलेक्शन में, उनको एमपी सीट के लिए टिकट मिलेगा और वो और बड़े कद के नेता हो जाएंगे?
दादा सिंह उन्हें पहले से ही अपने आप को बड़ा लीडर समझता है।
जी।
दो हज़ार चौदह के बाद वो बड़ा लीडर बनने के बाद बहुत जन लीडर बने बीजेपी में, आला नरेंद्र बने और क्या बोलते हैं किशन रेड्डी बने, वो लोग अभी तो मिलते ना पब्लिक से थोड़ा तो मिलते ना, इन्होंने नहीं मिलता है।
बिल्कुल एक बड़े लीडर की परिभाषा एक है कि आप मीडिया में बहुत चमक दमक के साथ लोगों में पहचान बना लिया हो। एक दूसरा एक पैमाना यह भी है कि आपने बहुत काम किया हो, इस लिहाज से बड़े लीडर हैं।
हम्म
तो राजा सिंह को आप किस तौर पर बड़ा लीडर मान?
राजा सिंह एक उन्हें लीडर के हिसाब नहीं, नहीं होता है, उन्हें एक कम्युनल का मूवमेंट है।
जी।
वो तो राजनीति में कम्युनल का मूवमेंट रहने वाला भी, अब देखो ओवैसी भी उनके साथ चलता है, बात करता है, ओवैसी साहब को भी उन्हें अच्छा बात करते हैं। ये दोनों लड़ते हैं लेकिन दोनों कोई अरेस्ट नहीं करते।
लेकिन पब्लिकली तो बड़ी गाली गलौज की भाषा का इस्तेमाल करते हैं राजा सिंह।
अरे वही मैं वही बोल रहा हूँ, इन्हों उनको बोलते हैं, इन्हों उनको बोलते हैं, दोनों में फ्री में इलेक्शन लड़ लेते हैं वो लोग।
राजा सिंह बोलता जाके हम एम एम से वो बोलते हैं, इन्हों बोलते एम एम बीजेपी बोलता है। उसे क्या होता है, पब्लिक को इतने परेशान है गोशा महल में, नल के बारे में परेशान है, मोरी के ड्रेनेज के बारे में परेशान है और घर के बारे में परेशान है। और एक एक गड़ा खोदने के बाद, एक ड्रेनेज निकालने के बाद छः छः महीने का टाइम लगता है उनको। वो छः महीने कितना होता। गोशा महल में रिसेंटली एक बड़ा नाला अंदर घुस गया, अभी तक वो काम चल रहा है छः महीने से। यही डेवलपमेंट है उनका। ओनली टाइम पास को आज से मीडिया के सामने आना, बड़का भाषण करना और मेरे को जीता मैं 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 हिंदू का समाज। अरे हिंदू का समाज के हिसाब से पूरे लोधा समाज को पूरे रोड पर लाए उन्होंने, अपने खुद के समाज को। उनको मैं बोल रहा हूँ, हर सीजन में राखी पूनम के राखी लेने वाले लोधा समाज है, और पतंग संक्रांति के टाइम पे और माता के टाइम पे माता का मूर्तियाँ। अब गणेश का सीजन है, गणेश जी का, ये पूरा बंद कर दिया उन्होंने। वही है क्या नेता, नेता का वही है क्या काम करने का?
मतलब कहने का मतलब है कि लोक समाज के लिए भी वो बहुत लाभकारी नहीं हो रहे हैं।
लोध समाज के नहीं, पूरे समाज के, हिंदू समाज के रहने दो, कोई समाज के रहने दो, उन्हें किसको लाभ का नहीं है, उन्हें खुद का लाभ क्या से, खुद का लाभ ओनली बोलता है। कुछ भी पैसा है तो फ़ोन करता है, कमर्शियल को तो फ़ोन करता है, कोई फ़ोन करे तो पैसे फ़ोन नहीं उठाता है। अब वो तुम पैसे वाले हो तो फ़ोन उठाता है उनकी। अब आम जनता फ़ोन करो, पब्लिक फ़ोन करो, नहीं उठाता है वो। वही उनका पॉलिटिशियन का करने का तरीका है। और हमारा वैसे नहीं रहता, हम पब्लिक के अंदर रहते हैं, पब्लिक से काम करते हैं। अब हारने जीतने दो। और राज सिंह को इतना बड़ा लीडर नहीं होता है जो अपन समझते ना, वो पूरा बात करते। एन टी रामाराव उतना बड़ा लीडर उन्हें हार गया है, पवन कल्याण उन्हें भी हार गए। राज सिंह उतना बड़ा लीडर नहीं होता है।
बिल्कुल। तो मेट्टू साई कुमार जी साफ कर रहे हैं कि राजा सिंह की भले पहचान देशव्यापी हो गई हो और टीवी पर बड़े लोग लोग उनको अच्छे खासे तरीके से जानते हैं, लेकिन जो उनका अपना कंस्टिट्यूएंसी है वहाँ के लोगों के लिए वो बहुत पहुँच से बाहर ही हैं और आमतौर पर वो फ़ोन आम जनता का उठाते नहीं हैं। बहुत सारे छोटे मोटे काम जो हैं वो या तो अधूरे हैं या फिर लंबित हैं, उस पर राजा सिंह का ध्यान नहीं जाता है। तो इस लिहाज से हम मेट्टू साई कुमार जी से जानना चाहेंगे कि बड़ी बड़ी क्या समस्याएं हैं वहां पर, और कांग्रेस से अगर आपको टिकट मिलता है, आप जीतते हैं, तो गोशा महल के लिए क्या करेंगे खासकर?
अब 2011 में दो करोड़ चालीस लाख से वाटर टैंक का पूरा नल का पानी के वास्ते मुकेश गौड़ जी के नेतृत्व में 2011 में दो दो करोड़ चालीस लाख से लगा के एक बड़ा वाटर टैंक बनाया। वो वाटर टैंक से गोशामहल डिवीज़न, मंगला डिवीज़न, दाता, ये तीन डिवीज़न को पानी का सप्लाई होता। इससे पहले बहुत मुश्किल था वो पानी का सप्लाई। और पानी का सप्लाई आने के बाद जो धूलपेट के अंदर पानी का जो बड़ा समस्या था वो हल हो गया। हर हर गली को, हर मोहल्ले को कहाँ भी रोड़ा नहीं है, स्ट्रीट लाइट नहीं है, और हर घर के सामने ऐसा मोरी का पानी भरता है जो बारिश के टाइम तो घर के से मिनिमम सात दिन तक बाहर फोन नहीं आता।
वो टाइम पे कोई कारपोरेटर बीजेपी कारपोरेटर नहीं दिखते, वो टाइम पे एमएलए नहीं दिखता, ओनली कमीशन के टाइम पे। अभी ये रोड पे कमीशन, एक नल पे कमीशन, एक स्ट्रीट लाइट पे कमीशन, अब अब नया धंधा कर रहे हैं आप, देना कमीशन देना। वो पूरा कमर्शियल माइंड बन के बीजेपी कारपोरेटर वैसे बने, एमएलए वैसे बन गया, जैसा जैसा एमएलए जैसा कारपोरेटर वैसे ही है। पूरा गोशामहल पब्लिक को जीना हराम कर दिया राजा सिंह उनके उनके पूरे क्षेत्र के पूरे कारपोरेटर। अब कुछ भी बात करें तो केसा होते। अब परसों भी मैं मैं क्या करा, उन्होंने एक घर का मंगला डिवीजन कारपोरेटर है, उन्होंने शशिकला बीजेपी कारपोरेटर है, उन्होंने जाके गाड़ी में जाके उन्हें खुद गाड़ी में जाके एक मारने जा रहे उन्होंने, उनके ऊपर केस बुक करने लगा। ऐसा हरामे का, कामा कर रहे, पूरा पब्लिक को परेशान करने में तुले ये लोग पूरे कारपोरेटर एमएलए। अब ये लोगों को वोटा मारने के उनका हक नहीं है वो लोगों को, जनता को परेशान करके जनता का खून पी रहे लोग। कुछ भी बात करो तो मजहब के बारे में बात करते हैं, मजहब के नाम के धब्बा है, हिंदू मजहब के ये धब्बा है लोग, मजहब के नाम पे नोट कमाते हैं, मजहब के नाम के खाना खाते हैं लोग। सिर्फ मजहब के वो टाइम पे तो किस किसी को खाना खिलाते,
जी सर,
परेशान परेशान आवाम को साथ देना आप लोग।
बिल्कुल। अभी तेलंगाना का जो असेंबली इलेक्शन होना है, अगर उसका रिजल्ट है जो नेशनल लेवल पर लोकसभा इलेक्शन को अफेक्ट करेगा, कांग्रेस को लेकर के एक बड़ी चिंता है बीजेपी की। अगर कांग्रेस की यहाँ सरकार सरकार बन जाती है तो लोकसभा में दिक्कत हो जाएगी बीजेपी को।
हम्म
आपको क्या लगता है, सेकंड पोजीशन पर रहे 2018 में, बीजेपी थर्ड पोजीशन पर है, अभी ये ट्रायंगुलर फाइट होना है या फिर वन टू वन फाइट होना है?
सर जी, आप मैं आपको एक बात बोलता हूँ, बीजेपी को तेलंगाना में ना साउंड है ना ग्राउंड है, जहाँ जहाँ एक एक झाड़ है।
मतलब बीआरएस वर्सेस कांग्रेस, यही फाइट है।
बीआरएस वर्सेस कांग्रेस रहेगा, कांग्रेस पहला पोजीशन में, बीआरएस सेकंड पोजीशन में और एमआईएम थर्ड पोजीशन में रहेगा। एमआईएम से भी कम सीटें आएंगे बीजेपी को।
जी।
मैं पूरा भड़का के भाषण करने वाले बीजेपी नेता सिर्फ बीआरएस को किसी हाल में तेलंगाना क्षेत्र में, तेलंगाना राज्य में लाने के लिए बहुत कोशिश है बीजेपी की, कुछ भी करो कांग्रेस नहीं आना वो लोगों को, लेकिन तेलंगाना प्रदेश में 2024 के जनवरी में तेलंगाना राज्य में कांग्रेस सरकार का हुकूमत रहेगा।
बिल्कुल। तो इसी सिलसिले में आपके कांग्रेस पार्टी के जो बड़े नेता हैं वो हिंट करते हैं कि बीजेपी और बीआरएस का कहीं पर्दे के पीछे एक समझौता है, एक एग्रीमेंट है कि भाई हम लोग आपस में मिलजुल करके लड़ें ताकि कांग्रेस को हरा सकें।
वही है,
इसमें कुछ सच्चाई है क्या?
सच्चाई है जी जनाब। मैं क्या बोल बोलता हूँ, अब बीजेपी जहाँ जहाँ कमज़ोर है, बीजे कहाँ जहाँ कांग्रेस स्ट्रांग है, जहाँ वहाँ पूरा फंडिंग पूरा बीजेपी बीआरएस करती, बीआरएस का कैंडिडेट जहाँ स्ट्रांग है और बीजेपी का कैंडिडेट डमी रहता। किसी हाल में कांग्रेस को तेलंगाना क्षेत्र में आए तो वही दबाव पूरा इंडिया में पड़ेगा। राजस्थान है कांग्रेस, छत्तीसगढ़ कांग्रेस, मध्य प्रदेश कांग्रेस, तेलंगाना कांग्रेस, ये चार क्षेत्र में कांग्रेस जीतने के बाद क्या हाल रहेगा बीजेपी का सेंट्रल में?
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन आप जो बता रहे इंडिकेट कर रहे हैं वो तो बड़ा खतरनाक सिचुएशन एक तरह से इंडिकेट कर रहा है कांग्रेस के लिए।
हम्म
आप बता रहे हैं कि बीआरएस बीजेपी का पैक्ट है, इंटरनल पैक्ट है, ऑलरेडी एमआईएम बीआरएस का सपोर्ट करता है, खुल्लम खुल्ला है एक तरह से कि ओवैसी साहब और आ, उनका बहुत अच्छा ट्यूनिंग है केसीआर साहब का। तो Congress versus BRS plus BJP plus MIM, तो आपके लिए तो बड़ा बड़ा टफ चैलेंज हो जाएगा।
टफ चैलेंज है, लेकिन क्षेत्र में जनता कांग्रेस के साथ है। एक एक बार आप सोचिए, पंद्रह पंद्रह बीस बीस करोड़ खर्च करने के बाद भी एमएलए नहीं जीतते वो लोग। आप कांग्रेस 2000, आप देखिए दो हज़ार दो हज़ार चार में चंद्रबाबू नायडू का कितना दबदबा था यूनाइटेड एपी में।
जी।
ट्वेंटी ट्वेंटी विजन तक चंद्रबाबू नायडू जीतता के बोले, कांग्रेस खत्म ही हो गया बोले, कांग्रेस का कुछ लगाव नहीं है एपी में बोले। फिर भी वही चंद्रबाबू नायडू को हटा के कांग्रेस पार्टी दो बार हुकूमत आई। वैसे ही दो बार उन्होंने बीआरएस पार्टी टीआरएस पार्टी कर ली, लेकिन ये दबदबा फिर नहीं होता है। कांग्रेस पार्टी तेलंगाना राज्य में फिर हुकूमत बनाएगी और तेलंगाना देने के बाद कांग्रेस पार्टी को गिफ्ट देने के वास्ते, सोनिया गांधी को गिफ्ट देने के वास्ते तेलंगाना का पूरा हवाम, वो हिंदू रहने दो, वो मुसलमान रहने दो, क्रिश्चियन रहने दो, क्रिश्चियन रहने दो, दलित रहने दो, कोई भी रहने दो, पूरे युवा और ये पूरे अनएम्प्लॉयज पूरे कांग्रेस के साथ है, कांग्रेस के पक्ष में है। एक स्लो अब पूरे से आप कहीं भी आप जाइए, कौन से भी क्षेत्र में जाइए, कौन से भी अपने विधानसभा में जाइए और कौन से भी अपने अपने ग्राम पंचायत जाइए, पूरे बोलते इस बार तो कांग्रेस को, इस बार कांग्रेस, इस बार कांग्रेस।
बिल्कुल,
वो वो कोई कैंडिडेट रहने दो, वो मिटसेक में रहने दो, विजय भाई रहने दो, वेंकट भाई, कोई भी रहने दो, वो कांग्रेस का उतने कांग्रेस का ही है, कांग्रेस का हाथ का निशान है, कांग्रेस वोट डालना है।
मतलब कांग्रेस की लहर है एक तरह से। हाँ
इसके बाद उनको मालूम है हम कैसे लेना कैसे लड़ना है वो लोगों को।
ये एक अमूमन इलेक्शन में एक फॉर्मूला भी रहता है कि अगर कोई सरकार दो टर्म चलती है तो उसके बाद जनता में कहीं ऊब हो जाता है, परेशानी हो जाती है कि अरे दस साल से सरकार है, ये काम हमारा अधूरा रह गया, ये नहीं हुआ, एक्सपेक्टेशन पूरा नहीं होता, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर उसको बोलते हैं, जिससे आप बड़ा कॉमन टर्म है इलेक्शन में यूज होता है। तो ये फैक्टर क्या तेलंगाना में काम करेगा और किस बात से खासकर केसीआर से एक सरकार से लोग नाराज हैं?
मैं क्या बोल रहा हूँ सर, 2018 के इलेक्शन के बाद केसीआर जी क्या बोले, अनएम्प्लॉयमेंट को तीन हज़ार सोलह रुपये का पैसे थे बोले।
बिल्कुल।
अब तक दो लाख रुपए, दो लाख रुपए हर अनएम्प्लॉय को ग्यारह लाख सोलह हज़ार तेरह जने को देना है पेंडिंग पैसे। उसको कितने पैसे होते हैं? ग्यारह लाख सोलह हज़ार तेरह जने को अप्लाई करे टीएसपीएससी में अनएम्प्लॉय के पूरे एम्प्लॉयमेंट, वो लोगों को छः पाँच साल से एक रुपये फूटी कौड़ी भी उनको अकाउंट में जमा नहीं हुआ।
जी
वो पूरे एम्प्लॉयज़ क्या समझे, हमारे जाबा नहीं आए तो जाबा आए थे, नहीं तो हमारे को पैसे महीने को तीन हज़ार रुपये आते बोले, वो पूरी करोड़ नहीं दिया। और बारह परसेंट एस टी को रिजर्वेशन नहीं दिया, और बारह परसेंट एस सी को मुसलमान को नहीं दिया, और हर हर साल दो लाख का जॉब कैलेंडर बोला, वो भी नहीं दिया। और पूरे फार्मर्स को एक ही मरतबा में और एक लाख रुपए का पूरा करते बोले, वो भी नहीं करे। रिसेंटली इलेक्शन में कर, कर, करने के लिए हम बड़ा इतना ऐसा कर रहे हैं जैसा कोई भी क्षेत्र में कोई भी राज्य में तेलंगाना को देखो, तेलंगाना का पूरा आबादी पूरा परेशान में है, लाखों रुपए का घोटाला हो जा रहा है, लाखों रुपए का मिशन का मिशन काकतीय मिशन का पूरे घोटाला। और अपने हैदराबाद क्षेत्र में एक एक लैंड को सौ सौ करोड़ में बेच दे रहे, किसको? वो लोगों को बेच ले, वो लोग खरीदने वाले।
लेकिन इसी को वो डेवलपमेंट का पैमाना भी बता रहे हैं कि एक एक, एक एकड़ लैंड सौ करोड़ में बिक रहा है, मतलब बहुत डेवलपमेंट हो रहा है, तभी तो इतनी महंगी ज़मीन लोग खरीद रहे हैं।
साहब जी मैं क्या बोल रहा हूँ, हाँ बोल रहे हैं उन, उनका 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 क्या बोलो तो अपना घर कभी सोना समझते, दूसरे घर देखना पड़ता।
मुख्यमंत्री ऐसा बोलते हैं हमारी तरफ से नहीं।
तीन तीन एकड़ ज़मीन दलित को तो वो कहाँ गया, वो वो क्या नहीं पूछ रहे। हम जो हुकूमत आने के बाद तीन एकड़ का ज़मीन दलित समाज को, अब वो अब विजय भाई दलित है, मेट्टू साई कुमार दलित है, मेट्टू साई कुमार को दो दो एकड़ ज़मीन है, मेट्टू साई कुमार दलित है, दो एकड़ ज़मीन है, उसको एक एकड़ ऐड करके देव बोलते बोल रहे। वो समाज बोलने वाला केसीआर कहाँ गया पूरे, वो बातों का सुल्तान है उन्होंने, काम के नहीं होते।
तो अभी केसीआर उनके पुत्र केटीआर साहब बता रहे हैं कि हैदराबाद को डल्लास बनाएंगे, टोक्यो बनाएंगे, तो आपको तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लगता है कि हैदराबाद का बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया या फिर उनका जो काम करने का तरीका है, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट आ रहा है, आने वाले समय में तेलंगाना के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, रायतू बंधु योजना, ये सब में कोई दिक्कत लग रही है?
आप एक बात बोले, हैदराबाद को डल्लास बोल के बोले आप, नहीं नहीं आप नहीं नहीं के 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 टी आर के सी आर दोनों बाप बेटे दोनों बोल के बोल दिए।
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, वो हम नहीं बोल रहे, केसीआर साहब बोल रहे, केटीआर साहब बोल रहे कि बिल्कुल बिल्कुल
और अच्छा उन्होंने उन्होंने मिनिस्टर है, उन्होंने सी एम तो बोले अच्छे बात है।
बिल्कुल बिल्कुल
हैदराबाद नाम को वो कल्लास करे, डल्लास नहीं करे। हैदराबाद जो नाम है ना, ब्रांड नाम नेम है, वो नाम को कल्लास करे, डल्लास करना बड़ी बात है। वो लोग चार सौ साल का इतिहास का चरित्र को पूरा खराब कर दिया वो लोग। रैतु बंधु रैतु बंधु रैतु बंधु में रहने दो, दलित बंधु तीन तीन लाख कमीशन है वो लोगों को, एमएलए को, लोकल के सरपंच को, लोकल के कारपोरेटर को, लोकल के जेडपीटीसी को, एमएलए को, एमपी पूरे को। केसीआर खुद उनके कैबिनेट में बोला है तीन तीन लाख चार चार लाख कई को ले रहे तुम लोग बोल के, कोई किसके ऊपर एक्शन नहीं लिए। बात करने वाले बड़े बोलते ना, उन्होंने क्या बोले, जहां मैं मुख्यमंत्री बनने के बाद मेरी सग्गी बेटी रहने दो, मेरा सग्गा बेटे रहने दो, कोई भी स्कैम करे तो उनको मैं बाहर से हटा तो बोले।
बिल्कुल।
और लिख कर के स्कैम में उन्होंने दिल्ली में जाके पूरा पूरा कर लेके कहीं को नहीं अब तक नहीं हटाया आपकी बेटी को। आप लिक्कर का स्कैम ही पूरा लिक्कर कर दिए, किसको बीजेपी बीआरएस को ओपन कर दिए। जब इतना एक राष्ट्र के, एक प्रदेश के नेता को राष्ट्र के नेता बना दिए, कविता को, कविता जी को राष्ट्र के नेता बना दिए। कौन बनाया? बीजेपी बनाई, बीआरएस ने बनाई।
बिल्कुल बिल्कुल।
नेशनल चैनल्स में घंटा घंटा इंटरव्यू, एक एक घंटा इंटरव्यू। अरे कविता जी आ रहे, तेलंगाना के सीएम की बेटी आ रहे, वो इंडिया टुडे, वो टुडे, ये टुडे, क्या करे उन्होंने? क्या ओलंपिक्स में मिडल है क्या? उतना इंटरव्यू लिए। एक लिक्कर स्कैम में सौ सौ करोड़ रुपए डिपॉजिट करके पूरा तेलंगाना के क्षेत्र में रहने दो, साउथ इंडिया में पूरा लिक्कर माफिया करने के से लाखों करोड़ रुपए का इन्वेस्ट करने के बाद उनको अरेस्ट नहीं करते बीजेपी वाले।
बिल्कुल। सर, ये तो हो गई बीआरएस के बारे में। अगर थोड़ा हम माइनॉरिटीज़ के नेता जो अपने असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं उनको लेकर के कांग्रेस का क्या रुख है?
हम्म अब देखो, वो हाईकमांड का हिसाब के असदुद्दीन ओवैसी पूरा बीआरएस से है, कांग्रेस पार्टी माइनॉरिटी के पक्ष में है, वो एमआईएम पक्ष, एमआईएम एमआईएम पार्टी बीआरएस के पक्ष में है।
हम्म,
हम एक ही है। 2004 में कांग्रेस पार्टी हुकूमत आने के बाद पाँच परसेंट का हम वादा करें, वो पॉलिटिकल इवेंट्स कहते वो चार परसेंट हुआ लॉ के मूवमेंट के, वो चार पॉइंट मिनिमम चार पाँच को चार करके हम तो पब्लिक को सेवा करें, जो वादा करे उसको सेवा करे ना।
बिल्कुल।
और सिर्फ तुम वादा करके वादा का सुल्तान बन के सिर्फ चार को बारह करते बोले वो करो, चार को तो पाँच सौ करो तुम।
बिल्कुल।
माइनॉरिटी के अब ओवैसी साहब वो पूछना उनको, ओवैसी साहब कहीं को कहीं को उनसे बात कर रहे, कहीं को उनसे I love you कर रहे, वो, वो समझ में नहीं आ रहा हमारे को भी। हाँ बारह परसेंट दिया बोल के और ओवैसी साहब मिल रहे क्या उनसे? अब वो नेशनल लीडर है, पाँच बार एमपी है, चार बार एमपी है, अब पांचवी बार भी लड़ते उन्होंने।
बिल्कुल।
वो लड़ने के बाद भी असद ओवैसी साहब बारह परसेंट बीआरएस पार्टी लिए बोल के आप उनसे मिल रहा है क्या? क्या चार परसेंट देना हमारा गुनाह है? अब कितने लाखों लोग आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में कितने लाखों इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, पूरे फ्री में बने ना। वो कांग्रेस पार्टी का है ना। कांग्रेस पार्टी चार परसेंट नहीं दिया तो कहाँ है? बीसी बीसी ई बोल के एक सेपरेट का क्रिएट करके चार परसेंट मुसलमान को रिजर्वेशन दिए। जो बात कांग्रेस पार्टी बोलती वही करती। काम Congress party commitment, commitment Congress party, हम जो बोलते वही करते। हम बोलने के बाद के तेलंगाना देते बोले बराबर दिए। आंध्र आंध्र प्रदेश में कांग्रेस पार्टी कितना पैसा सबको मालूम है। हम तेलंगाना नहीं देते आंध्र में कांग्रेस पार्टी जीरो देती थी। ये लोग सिर्फ बातें कर लेके तेलंगाना हल करने के बाद जाके पैरा पड़ लेके अब सोनिया गांधी को, राहुल गांधी को कांग्रेस पार्टी गाली देते। तेलंगाना के समाज को ये लोग पूरा क्या करने वाले जो खाना खिलाए उन, उनको मुंह पे आप थूकने का बात कर रहे।
तो मेट्टू साई कुमार जी ने साफ तौर पर कहा कि असदुद्दीन ओवैसी हो चाहे मुख्यमंत्री केसीआर या उनके पुत्र केटीआर, ये सब बातों के सुल्तान हैं और तेलंगाना की स्थापना को लेकर के जो कांग्रेस का योगदान है या फिर जो उस तरह से कांग्रेस पार्टी ने एकीकृत आंध्र प्रदेश में सरकार के दौरान सेवाएं की हैं, उसके बाद अलग तेलंगाना स्थापना में सरकार में उनको भूमिका नहीं मिल सकी है और ये उम्मीद जता रहे हैं कि 10 साल BRS शासन के बाद अब इस बार कांग्रेस की सरकार बनेगी। हालांकि ये तय करना आम जनता को है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया मेट्टू साई कुमार जी स्टूडियो में आने के लिए और इस बातचीत के लिए।